उर्दू मज़मून नवीसी। इसमें आज हम मज़मून लिखेंगे हमारा कौमी परिंदा मोर। मोर। मोर एक परिंदा है, इसको अरबी में ताउस भी कहते हैं। मोर एशियाई और अफ्रीकी परिंदा है। मोर एक बहुत ही खूबसूरत परिंदा है। नर मोर को सर पर एक ताज होता है, जिसे कलगी कहते हैं। ये हरे और गहरे नीले रंग की होती है और मोर मादा भूरे रंग की होती है, जिसे मोरनी कहते हैं। अंग्रेज़ी ज़बान में मोर को peacock कहते हैं और मादा मोर को पीहेन कहते हैं और इनके बच्चों को पीचिक्स कहते हैं और इनके कई रंग होते हैं। मोर अपनी खूबसूरती की वजह से मशहूर है। इनके परों पर हरे और सुनहरी रंग के पर होते हैं, जिन पर आँखों की शक्ल जैसा निशान होता है, जिसका रंग हरा और गहरा नीला होता है। यही सब रंग इसके सर, गर्दन और कलगी पर भी पाए जाते हैं। मोर की उड़ान ज़्यादा ऊँची नहीं होती, इस वजह से ये ज़्यादा वक्त ज़मीन पर गुजारते हैं। इनका खाना दाना कीड़े मकोड़े और सांप, यहाँ तक कि ये जहरीले सांप भी खा लेते हैं। इनकी लंबाई तीन से पाँच फीट तक होती है और मादा मोर की लंबाई ढाई तीन फीट की होती है। मोर के पर उमूमन अगस्त के महीने में झड़ जाते हैं और फिर से इनकी दुम पर नए पर उगने लगते हैं और मोर के पर इतने मुलायम होते हैं जैसे कोई मलमल या मुलायम लिबास। मोर एक शर्मीला सुकून पसंद परिंदा है और इंसानों से डरता है। मोर हमेशा काफ़िले के साथ रहता है। उमूमन तीन या चार मोर एक साथ रहते हैं। मोर की आवाज़ बहुत तेज़ होती है, जिसको काफ़ी दूरी से भी सुना जा सकता है। इसके पर बहुत ज़्यादा बड़े होने की वजह से इससे ज़्यादा दूर तक नहीं उड़ा जा सकता। इसीलिए मोर ज़्यादातर चलना पसंद करते हैं और मोर की एक अहम ख़ासियत ये होती है कि वो बारिश के आने से पहले ज़ोर ज़ोर से आवाज़ निकालता है और बारिश होने पर वो बहुत खुश होता है और इसी खुशी की वजह से वो अपने परों को फैलाकर धीरे धीरे गोल गोल घूमता हुआ नाचता है। इसके परों का इस्तेमाल सजावट के लिए भी किया जाता है और इसके परों से दवाइयाँ भी बनाई जाती हैं। इसकी वजह से इसका शिकार बढ़ गया है और इसी वजह से इसके शिकार पर रोक लगा दी गई है। मोर सबसे ज़्यादा राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा जैसे इलाकों में पाए जाते हैं।